इंडिया के फ्रीडम स्ट्रगल में नॉर्थ ईस्ट की औरतों का काफ़ी महत्वपूर्ण रोल रहा है। मिजोरम की Lalnu Ropuiliani इनमें से एक है जिन्होंने British शासन के खिलाफ लड़ाई लड़ी थी। हिस्ट्री टेक्स्ट बुक्स के अनुसार Lalnu Ropuiliani Mizoram के Denlung गांव की चीफ्टेस बनी 1889 में। उस टाइम में Mizoram में रीत थी कि अगर वहाँ के गांव के मुखिया की किसी भी वजह से डेथ होती है तो उनकी बीवी मुखिया बन सकती। इसी के चलते उस ज़माने में बहुत सारे गांव के मुखिया विधवा औरतें बनी, जिसका डायरेक्ट रिजल्ट था औरतों का सोशियो कल्चरल और पॉलिटिकल मैटर्स में ग्रेटर इन्वॉल्व। लालनू ने खुद तो British शासन का विरोध किया ही, इसके अलावा उनके स्टांस से इंस्पायर होकर बाकी गांवों ने भी British रूल को रेजिस्ट किया। इसके साथ ही क्रिश्चियनिटी के स्प्रेड को भी ये गांव वाले रेजिस्ट करने लगे। इसी टाइम पे British Chittagong hills से म्यांमार के चिन हिल्स तक एक रास्ता बनवाने का आयोजन करने लगे और Mizoram के लुशाई मुखियाओं को ऑर्डर दिया कि इस रास्ते के कंस्ट्रक्शन के लिए मजदूर वो प्रोवाइड करें। रोपुलियानी ने सिर्फ लेबर प्रोवाइड करने से मना नहीं किया, बट टैक्सेस देने से भी इनकार कर दिया। 7 अगस्त 1893 में British कैप्टन शेक्सपियर ने रोपुलियानी और उनके बेटे लालथुआमा के खिलाफ एक एक्सपेडिशन निकाला और माँ बेटे दोनों को सबक सिखाने की कोशिश की कॉम्पनसेशन और टैक्सेस मांग के। उन्होंने वहां के गांव वालों को भी हरास करना शुरू किया। तमाम कोशिशों के बावजूद माँ बेटे ने टैक्सेस देने से मना कर दिया और British के खिलाफ लड़ाई की शुरुआत कर दी। लेकिन इस बात की भनक British को लग गई और उन्होंने रोपुलियानी और लालथुआमा के गांव को रातों रात अटैक किया। इसके बाद अक्टूबर 26, 1983 को दोनों को अरेस्ट करके चिटागोंग जेल में डाल दिया गया। British ने कोशिश की कि दोनों को अपनी तरफ लाए और नए जॉब्स भी ऑफर किए, पर रोपुलियानी ने कोई भी रिश्वत या फेवर लेने से मना कर दिया। उनके अरेस्ट के दो साल बाद ही रोपुलियानी की डेथ हो गई जेल में ही। इसके बाद British ने Mizoram या उस टाइम के Lushai Hills district को अपने कब्जे में कर लिया। चाहे रोपुलियानी का रेजिस्टेंस सक्सेसफुल ना हो, लेकिन उसका इम्पैक्ट काफ़ी सिग्निफिकेंट था और आज भी Mizoram की हिस्ट्री का वो एक अहम हिस्सा है। नॉर्थ ईस्ट पर नज़र का अगर ये एपिसोड आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ हमारे YouTube channel को Subscribe करें और हमें हमारे सोशल मीडिया हैंडल्स पर भी फॉलो करें। नमस्कार।